न्यू पेंशन स्कीम, महाराष्ट्र के सरकारी कर्मचारियों को शिंदे सरकार का बड़ा तोहफा, नई पेंशन योजना के तहत मिलेंगे ये फायदे। न्यू पेंशन स्कीम, महाराष्ट्र की एकनाथ शिंदे सरकार ने प्रदेश के कर्मचारियों के लिए नई पेंशन योजना की घोषणा की है, जिसका प्रदेश के छब्बीस हजार सरकारी कर्मचारियों को फायदा मिलेगा। महाराष्ट्र न्यूज़, लोकसभा चुनाव से पहले महाराष्ट्र की एकनाथ शिंदे सरकार ने प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। पुरानी पेंशन योजना की बहाली की मांग कर रहे कर्मचारियों को लुभाने के लिए मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने बजट सत्र के आखिरी दिन राष्ट्रीय पेंशन योजना की घोषणा की है। इसके अनुसार नवंबर दो हज़ार पाँच के बाद नौकरी शुरू करने वाले सरकारी कर्मचारियों को ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ उठाने का विकल्प दिया गया है। छब्बीस हजार सरकारी कर्मचारियों को मिलेगा फायदा। मुख्यमंत्री कार्यालय की तरफ से जानकारी दी गई है कि कैबिनेट ने उस प्रस्ताव को मंजूरी दी है जिसमें नवंबर दो हज़ार पाँच के बाद नौकरी शुरू करने वाले कर्मचारियों को ओ पी एस का विकल्प दिया गया है। महाराष्ट्र सरकारी कर्मचारी परिसंघ के महासचिव विश्वास काटकर ने जानकारी देते हुए बताया कि सरकार के इस फैसले से छब्बीस हजार सरकारी कर्मचारियों को फायदा मिलेगा, जिनकी नियुक्ति नवंबर दो हज़ार पाँच से पहले हुई और नियुक्ति पत्र बाद में मिला। पचास प्रतिशत पेंशन महंगाई भत्ते के रूप में प्राप्त होगा। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों में बयान देते हुए बताया कि यदि कर्मचारी संशोधित पेंशन योजना का विकल्प चुनते हैं तो उनका अपने अंतिम वेतन का पचास प्रतिशत पेंशन महंगाई भत्ते के रूप में प्राप्त होगा। इसके साथ ही साठ प्रतिशत पारिवारिक पेंशन और महंगाई भत्ते के रूप में दिया जाएगा। दो महीने में संबंधित दस्तावेज विभाग में जमा कराने होंगे। महाराष्ट्र कैबिनेट के फैसले के अनुसार छब्बीस हजार कर्मचारियों को छह महीने के अंदर ओल्ड पेंशन स्कीम और न्यू पेंशन स्कीम के बीच चयन करने और अगले दो महीने तक संबंधित दस्तावेजों को जमा कराने का समय दिया गया है। आपको बता दें कि कई राज्यों में इससे पहले ओल्ड पेंशन स्कीम लागू की जा चुकी है। इसके साथ ही जिन राज्यों में ओल्ड पेंशन स्कीम लागू नहीं हुई है उनमें काफी समय से इसे लागू करने की मांग की जा रही है। हाईकोर्ट से रिटायर जज की पेंशन महज पंद्रह रुपये हजार, अब जुडिशियरी में भी सेना के इस नियम को लागू करने की मांग उठी। नई दिल्ली, इलाहाबाद हाईकोर्ट के एक रिटायर जज ने जिला जज सर्विस कोटा से प्रमोशन पाकर हाईकोर्ट में जज बनने के बाद रिटायर होने पर बार से सीधे ही हाईकोर्ट के जज बनने वाले जजों के बराबर वन रैंक वन पेंशन की मांग करते हुए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है।
सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में रिटायर सर्विस कोटा जजों के लिए वन रैंक वन पेंशन की मांग करने वाली एक याचिका पर इलाहाबाद हाईकोर्ट, केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकारों से प्रतिक्रिया मांगी है। बार एंड बेंच की एक रिपोर्ट के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के chief justice C J I D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ ने उन्नीस फरवरी को रिटायर जज अजीत सिंह की याचिका पर नोटिस जारी किया। अजीत सिंह जिला जज से प्रमोशन पाकर हाईकोर्ट जज बने थे। जस्टिस अजीत सिंह को दो हज़ार अठारह में उत्तर प्रदेश उच्च न्यायपालिका से हाईकोर्ट में जज बनाया गया था। उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस को हाईकोर्ट के जज के रूप में रिटायर होने के बाद हर महीने उनको केवल पंद्रह हजार पाँच रुपये पेंशन मिलती है। पेंशन में भेदभाव मनमाना। अपनी याचिका में उन्होंने केंद्रीय कानून मंत्रालय के उस पत्र को चुनौती दी है जिसमें जिला न्यायपालिका सेवा से प्रमोशन पाकर हाईकोर्ट के जजों की सेवा की अवधि की परवाह किए बिना बार से पदोन्नत लोगों के लिए उपलब्ध पेंशन के लिए पात्र होने से रोक दिया गया है। उनकी याचिका में कहा गया है कि सेवा कोटा से हाईकोर्ट के जजों की पेंशन तय करने के लिए जिला न्यायपालिका में जजों के कार्यकाल को मनमाने ढंग से नहीं गिना जाता है, जबकि बार से नियुक्त जजों के मामले में बार में दस साल की अवधि को पेंशन निर्धारित करने के लिए बेंच में अनुभव के रूप में गिना जाता है। वृद्धावस्था पेंशन घोटाला, निलंबित समाज कल्याण अधिकारी पर कसा शिकंजा, जब्त होगी घोटाले की रकम से खरीदी संपत्ति और वाहन। अप्रैल दो हज़ार तेईस में समाज कल्याण विभाग में हुए पेंशन घोटाले को दैनिक जागरण ने प्रमुखता से प्रकाशित किया था। इस मामले में डी एम उमेश प्रताप सिंह की ओर से कराई गई जांच के बाद शासन ने राजेश कुमार को निलंबित कर दिया था। पिछले दिनों वह आत्मसमर्पण करके जेल चला गया, लेकिन पुलिस ने रिमांड पर लेकर उससे पूछताछ की तो कई अहम जानकारियां दी। वृद्धावस्था पेंशन में घोटाला करके निलंबित समाज कल्याण अधिकारी राजेश कुमार ने जो संपत्ति व लग्जरी वाहन खरीदे थे, उन्हें जब्त किया जाएगा। पुलिस की ओर से इसको लेकर प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उसकी अन्य संपत्तियों का भी ब्यौरा जुटाया जा रहा है। पूछताछ में जिन लोगों के नाम सामने आए उन पर भी शिकंजा कसने की तैयारी है। एक आरोपी की गिरफ्तारी के लिए लखीमपुर में दबिश दी गई, हालांकि वह भाग निकला। अप्रैल दो हज़ार तेईस में समाज कल्याण विभाग में हुए पेंशन घोटाले को दैनिक जागरण ने प्रमुखता से प्रकाशित किया था। इस मामले में डी एम उमेश प्रताप सिंह की ओर से कराई गई जांच के बाद शासन ने राजेश कुमार को निलंबित कर दिया था।
पिछले दिनों वह आत्मसमर्पण करके जेल चला गया, लेकिन पुलिस ने रिमांड पर लेकर उससे पूछताछ की तो कई अहम जानकारियां दी। संपत्ति को जब्त कराने की प्रक्रिया शुरू। बताया कि घोटाले की रकम से लखनऊ में तीन मकान व सीतापुर में हाईवे किनारे जमीन खरीदी, चार लग्जरी वाहन भी खरीदे। अब इस संपत्ति को जब्त कराने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। उसने मकान, जमीन व वाहन किसके नाम खरीदे, इसका ब्यौरा जुटाया जा रहा है। जल्द ही इसमें और भी गिरफ्तारियां हो सकती हैं। लखीमपुर में दबिश। V S Veer Kumar, C O city ने बताया कि राजेश कुमार ने घोटाले की रकम से जो संपत्ति व वाहन खरीदे हैं वे जब्त होंगे। उसने पूछताछ में लखीमपुर के एक व्यक्ति समेत कुछ और लोगों के नाम बताए थे, जिनकी जांच शुरू हो गई है। उसने पूछताछ में स्थानीय स्तर पर कुछ कंप्यूटर ऑपरेटर रखे जाने की जानकारी दी थी। उनसे भी पूछताछ की जा रही है। संलिप्तता मिलने पर उन्हें भी जेल भेजा जाएगा। पेंशन सरकार की खैरात नहीं, हमारा कमाया हुआ वेतन। महेश पाकुड़। प्रतिनिधि अखिल भारतीय राज्य पेंशनर महासंघ ने बैनर तले रविवार को शहर के भगत धर्मशाला में कार्यक्रम आयोजित किया। पाकुड़। प्रतिनिधि अखिल भारतीय राज्य पेंशनर महासंघ ने बैनर तले रविवार को शहर के भगत धर्मशाला में कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता सेवानिवृत्त प्रोफेसर डॉक्टर त्रिवेणी भगत ने किया। उन्होंने कहा, मदन बाबू के देहांत के बाद पहली कार्यक्रम आयोजित किया गया है। हालांकि पेंशनर दिवस सत्रह दिसंबर को मनाया जाता है, परंतु ठंड को देखते बुजुर्गों को तकलीफ ना इसे लेकर आज पेंशनर दिवस आयोजित किया गया। महासचिव महेश कुमार ने कहा, पेंशन कोई सरकार द्वारा खैरात नहीं, एहसान नहीं। पेंशन सरकारी कार्यों का कमाया हुआ वेतन होता है। सेवानिवृत्ति की कमी जिंदगी के बहुमूल्य समय दिया और परिवार को छोड़ काम करते रहे, वहीं कमाया हुआ वेतन का ही पेंशन मिलता है। उन्होंने बताया कि ग्यारह दिन में एक दिन मिलता है। एक कर्मचारी को ग्यारह दिन के बदले एक दिन येल मिलता है, जो एक महीने में तीन येल होता है। साल में छत्तीस के बदले तैंतीस दिन येल मिलता है। इसी येल के बदले पेंशन दिया जाता है। मौके पर मौके पर राज्य के महासचिव महेश बाबू, सुशील टेका, श्याम कुमार, मुकुल भट्टाचार्य, प्रवीर भट्टाचार्य, विश्वनाथ भगत मौजूद थे।